नमस्कार दोस्तों जैश्री कृष्णा जैश्री रादे दोस्तों कैसे है आप सभी आई होप कि आप से बच्छी होंगे दोस्तों आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे फरवरी का महीना कन्या राशी वाले जातकों के लिए क्या उतार चड़ाव लेकर आ रहा है उनके किज़े एस्ट्रोविश यूट्यूब चैनल को और बैल आइकन को प्रेस किज़े जिससे के मेरे द्वारा अपलोड की हुए सारी यूट्यूब वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे आपको देख रहे बाल्स नमबर और फ्रे एस्ट्रोविश सर्विज बुद्ध देव जो है वो मकर राशी में मारगी अवस्ता में आजाएंगे फिलाल बुद्ध देव जो है वो अस्त और वक्री अवस्ता में चल रहे हैं तेरा फरवरी को सूर्य देव का मकर राशी को छोड़कर कुम राशी में गोचर होगा कुम सक्रांती है 26 परवरी को मंगल देव का, धनुराशी को चोड़कर मक्राशी में गोचर होगा और 27 परवरी को शुक्र देव का, धनुराशी चोड़कर मक्राशी में गोचर होने बारा है यहाँ पर यह जो गोचर है यह कन्या राशी वालो आपके जीवन में क्या उतार चुड़ाव लेकर आने वाले हैं यह जो गोचर है आपके जीवन में क्या अच्छी चीजे लेकर आएगा आपके जीवन में क्या बुरी चीजे लेकर आएगा यहाँ पर यह गोचर आपके जी माला रहेगा आपको जीवन में जहां असफलता ही मिल रहे थी जहां जीवन में आपके काम नहीं बन रहे थे जहां पर आपको हर कदम कदम पर परिशयन्य दिख रहे थी वो सारी परिशयन्य हट जाएगी और आपके जीवन में आपको एक नया और एक अच्छा सुंदर बवि देवगुरु ब्रहाशपती की कृफ़ा से आपके जीवन में आपके कारि श्रेक्त्र में आपको सफलता मिलेगी क्यूद कि देवगुरु ब्रहाशपती जो है आपके सिक्स थाउस में गोचर कर रहे हैं और छटे घर से देव गुरु ब्रास पती जो है अपनी पूर्ण और उपसे पंचम द्रश्टी से आपके टेंथ थाउस को देख रहे हैं जिससे आपके कारिश्वेक्तर में अच्छी जीज़ा आपको प्राप्त होगी लेकिन यहाँ पर हो सकता है कुछ आपको कर्ज की प्राप्ति आपके कारिश्वेक्तर में दिलवास आए पंचम बाव में शनी का एकादवश और सेकंड उस पर दर्श्टिकत करना पंचम बाव में शनी बिराजमानेर वहाँ से आपके 11 उसको देख रहे हैं उसके बाद आपके सेकंड उसको भी शनी यहाँ पर देख रहे है तो यहाँ पर मैं एक चीज आप से कहना चूँगा कि थोड़ा सा आप आर्थिक पक्ष के मामले में कंजूस दिखेंगे आप पेसा कमाएंगे ऐसा नहीं कि नहीं कमाएंगे अब बहुत ज्यादा तो नहीं कह सकते लेकिन थोड़ा सा आप इस टाइम पर बहुत ज्यादा कंजूस दिखेंगे आप पेसा खर्च नहीं करेंगे और इससे आपके आर्थि पक्ष में इस टाइम पर मजबूती बनी रहेगी आप पेशा जो है बचाने में काम्याब इस टाइम पर रहेंगे वैसे देखा जाए तो हाला कि पंचमबाव में आपके सुर्य बूद और शनी एक साथ विराज माने सुरी शनी की यूती भी है तो ऐसे में विद्यार्थियों को नुकसान उठाना पड़ सकता है में आसे डिटीज वगरा इसकी परिशानिया आपको देखने को मिल सकती है लव लाइफ वाले जातकों को केनल चंगा लव अफेर्स में परिशानिया आसकती है आप अपने पार्टनर को संतुष्ट इस टेम पर नहीं कर सकते हैं तो यह पर शूक्र का बिराज मान होना एक तो आपके लिए अच्छी यह हो गई कि आपका शुक्र जो है आपको बेनिफिट देगा शुक्र आपके लग्जरिस लाइफ में बेनिफिट देने वाला है आप कुछ वाहन वगेरा या कुछ गर में किसी चीज का नया मुझलब की नई चीज ला सकते हैं गर में एश्वार वालों के बीच में कुछ नो कुछ कलह बनी हुई रहेगे उठा पठक रहेगे जिससे आप असंतुष्ट पारिवारिक जीवन से अपनी माता से स्टेंपर रह सकते हैं सूर्य और बूद और शनी के एक साथ पंचम में होने से प्रेमीर यूगलों को भी बहुत ज़्यादा प्रेशनिया को सामना इस्टेंपर करना पड़ सकता है अंसैटिस्पेक्शन यहां पर आपको आपके लव लाइफ से रहने वाला है कन्या राशी के जातकों के अगर स्वास्त की दृष्टिकर से देखा जाए फरवरी का मैना कैसा रहेगा मैं आपर ज्यादा बड़ी बात करते रहे नियमित आप सेर पर जाए शुद्द और पोश्टिक आहां ले आपके लिए अच्छा रहेगा अंशन खाना आपके लिए अच्छा नहीं रह सकता है तो इस चीच का द्यान रखे और खान पान पर आप बहुत ज्यादा विचार करे इसके बाद आपका स्वास्त अच्छा रहेगा लेकिन मैं आप पर ज्यादा कौन सी क्या प्रोब्लम सुने वाली वो नहीं बतोंगा हो सकता है चोटी मोड़ी पेट से रिल्टेर प्रोब्लम हो जाए क्योंकि सूरिय का पांचपे गर में गोचर लेकिन ये भी महीने के मध्य में बदल जाएगा सूरिय अच्छे करमें गोचर कर जाएगे तब आपको अच्छे रिजल्ट दिरे दिरे प्राप्त होना शुरू हो जाएगे यहाँ पर कन्या राशी वाले जातकों मैं आपको कुछ छोटा सा उपाई बताऊंगा इस उपाई को अपने जीवन में उतारिएगा जिससे आपके दिन विशेश रुप से आप द्यान रखिएगा शनिवार के दिन आप अपने उपर से दो मुठी मूंग जो थे वो लेकर उतार कर बैत हुए जल में आप प्रभाहित कर ले यह आपके लिए अच्छा रहेगा और अगर आपकी कुंडली एलाउड करती है तो अच्छी गु घर्मपती महराज की शरण में चले जाएए आपके विग्ण हर्ता जो है वह आपके सारे विग्ण को हर देंगे यह चोटा सा उपाई से उपाई अपना लीजेगा आपके जीवन में आपको सुक संब्रदी तरक की प्राप्त होनी शुरू हो जाएगी तो आज की वीड़ो और महत्वपुन रही होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो इसे दूसरों के साथ भी शेख कीजिए जिससे की दूसरे लोग भी इस चिसका फाइदा उटा सके दोस्तों बने रहे ही इस चैनल के साथ मेरा नाम है विशाल और आप देख रहे है एस्टो वीश चैनल जाइशिक्रिष्णा